pashupati paras की एक सीट की जिद ने दिखा दिया एनडीए से बाहर का रास्ता। chirag paswan को क्यों मिल रही तवज्जो? हाजीपुर सीट आखिर क्यों बन गई है सबसे इंपॉर्टेंट? आइए जल्दी से नजर डाल लेते हैं कि क्या कुछ इक्वेशन है। रामविलास पासवान के बाद ljp में टूट पड़ी तो दो गुट बने। ljp का एक गुट pashupati paras के साथ आया, वहीं दूसरा chirag paswan के साथ, लेकिन दोनों ही बीजेपी के साथ खड़े दिखाई दिए। फिर हैरान करने वाली बात यह है कि सीट शेयरिंग में चाचा pashupati paras का पत्ता क्यों साफ हो गया? पत्ता साफ होता हुआ दिखाई दे रहा है। pashupati paras को बीजेपी ने एक भी सीट नहीं दी है और कहा यह जा रहा है कि pashupati paras की जिद ने ही उन्हें एनडीए का बाहर का रास्ता दिखा दिया है। जिद हाजीपुर सीट से ही चुनाव लड़ने की। हाजीपुर सीट pashupati paras और चिराग दोनों ही मांग कर रहे थे इस सीट की। हाजीपुर सीट वो सीट है जहां से रामविलास पासवान चुनाव लड़ते थे और नौ बार लगातार लोकसभा सांसद भी चुने गए हैं। दो हज़ार उन्नीस में पहली बार यहां से pashupati paras चुनाव लड़े थे और फिर लोकसभा पहुंचे। अब ये समझना बहुत जरूरी है कि क्या हाजीपुर सीट का मतलब खुद रामविलास पासवान का होना है? रामविलास पासवान ने उन्नीस सौ सतहत्तर में सबको चौंका दिया था जब उन्होंने जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा था और कांग्रेस पार्टी के कैंडिडेट को सवा चार लाख मतों से जबरदस्त तरीके से सीट पर मात दी थी और ऐसा पहली बार हुआ था। इसके लिए रामविलास पासवान का नाम Guinness book of world record में भी दर्ज किया गया था। वहीं अगर साल उन्नीस सौ चौरासी और दो हज़ार नौ को छोड़ दें तो रामविलास पासवान इस सीट से नौ बार सांसद चुने गए। उनका दबदबा इस सीट पर लगातार बना रहा। उन्होंने दो हज़ार चौदह में आखिरी बार यहां से चुनाव लड़ा था और फिर वो राज्यसभा चले गए थे और उसके बाद साल दो हज़ार उन्नीस में उनके भाई, छोटे भाई pashupati paras यहां से खड़े हुए और जीत भी गए। pashupati paras की ये जीत रामविलास की विरासत मानी गई। हाजीपुर सीट इसलिए खास है क्योंकि ये रामविलास पासवान की पहचान बन गई थी। इसी सीट से लड़कर रामविलास खुद को दलितों का सबसे बड़ा नेता स्थापित करने में कामयाब हो पाए थे, खुद को सबसे बड़ा दलितों का नेता अब सबको मनवाने में कामयाब हो पाए थे। जब वो केंद्र में रेल मंत्री थे तो उन्होंने हाजीपुर में रेलवे का रीजनल ऑफिस भी खुलवा दिया था और जिसके बाद से ही उन्हें काम करने वाले नेता के रूप में पहचान मिली। रामविलास पासवान की विरासत को आगे बढ़ाने के लिए खुद chirag paswan, उनके बेटे और उनका छोटा भाई pashupati paras, दोनों के अंदर ललक रही है। दोनों ही चाहते हैं इस विरासत को आगे बढ़ाना। एनडीए ने हाजीपुर सीट पशुपति को ना देकर chirag paswan को दे दी है, जबकि सूत्र कहते हैं कि बीजेपी पशुपति को समस्तीपुर सीट दे रही थी, लेकिन पशुपति की जिद ये थी कि वो हाजीपुर सीट से ही चुनाव लड़ेंगे और उनकी जिद के बाद उन्होंने केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। चिराग को संभवतः इसलिए भी प्रेफरेंस मिली क्योंकि चिराग पहले भले ही एनडीए का हिस्सा ना रहे हों, लेकिन उन्होंने बीजेपी या फिर एनडीए पर किसी तरह का कोई हमला नहीं किया। उन्होंने खुद को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हनुमान बताया। चिराग जनता के बीच पहुंचकर खुद को रामविलास का असली उत्तराधिकारी बताते रहे हैं और पार्टी को तोड़ने वालों के खिलाफ अपनी नाराजगी भी समय-समय पर chirag paswan जाहिर करते रहे हैं। पिछले साल जुलाई में chirag paswan दोबारा एनडीए में आ गए थे और एनडीए का हिस्सा बनते ही उन्होंने सबसे पहले हाजीपुर सीट पर दावा ठोका था।
हाजीपुर का गणित क्या है, चलिए आइए वो भी जान लेते हैं। तो रामविलास पासवान दलितों के बड़े नेता थे और उनके बेटे chirag paswan को जन आशीर्वाद यात्रा के दौरान जिस तरह का जबरदस्त समर्थन मिला, उससे ये समझा जा सकता है कि आज भी हाजीपुर का जो कोर वोटर है वो chirag paswan के साथ ही है। बिहार में महज पांच फीसदी पासवान वोटर्स हैं और ये रामविलास पासवान के लॉयल वोटर्स माने जाते हैं और अब इनका समर्थन उनके बेटे chirag paswan को मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। चिराग के आने से एनडीए को सीधे सीधे पांच से छह फीसदी वोट मिल जाएंगे। बीजेपी के लिए ये किसी बूस्टर डोज से कम नहीं होगा और इसीलिए बीजेपी ने pashupati paras के ऊपर chirag paswan को तवज्जो दी। एक तथ्य यह भी है कि जब रामविलास पासवान का निधन हुआ था, उसके बाद pashupati paras के chirag paswan को लेकर खराब बर्ताव की वजह से जनता की सहानुभूति का फायदा भी chirag paswan को मिल सकता है और इसीलिए हर तरीके से pashupati paras के ऊपर chirag paswan को बीजेपी ने तवज्जो दी।